फरिदबाद की शिव शारदा कॉलनी में रहने वाले विश्रू की सीवर के पानी से बने गंदे तालाब में गिर कर मौत हो गई विश्रू रात के वक्त खाना खाने के बाद शत पर बने शौचाले में शौच करने के ले गया था लेकिन अंधेरा होने की वज़े से उसका पैर फिसल गया और घर के ही पीछे बने गंदे पानी के तालाब में गिर गया पुलिस निम्रितिक व्यक्ति के शब का पोस्ट मॉटम बादशाखान अस्पिताल में करवाया तस्वीरों में दिखाई दे रहा यह गंदा पानी कॉलोनी के घरों से निकलने वाले सीवर के पानी से बना हुआ तलाब है जहां इसमें डूबने से एक व्यक्ति की मौत हो गई फरिदाबाद में शिव शारदा कॉलोनी में रहने वाले विश्णू रात के वक्त खाना खाने के बाद छट पर बने शौचाले में शौच करने के लिए गया था लेकिन अंधेरा होने की वज़े से उसका पैर फिसल गया और घर के ही पीछे बने गंदे पानी के तालाब में डूबने से उसकी मौत हो गई प्रत्यक्ष दर्शी की माने तो रात का वक्त था और विश्णू उपर छट पर गया तो उसकी दिवार से उसका पैर फिसल गया और वहां कॉलोनी के बीचों बीच बनी इस गंदे पानी के तालाब में गिर गया जब तक विश्णू को इस पानी से निकाला गया तब तक उसकी मौत हो चुकी थी हाथसे की सूचना पुलिस को भी दी गई पुलिस ने मौके पर पहुँच मृतक के शव को पोस्ट मॉटम के लिए बाजशा खान अस्पिताल भिजवा दिया और आगे की कारेवाही शुरू कर दी तलाब में से एक बोड़ी निकाली कोई किसकी बोड़ी है कौन है वह सक्स का नाम विश्णू है वह सिर्फ सारदा कलोनी में रहता है मेरा फ्रेंड है वह मार्केट में फल वेश्टा रात को क्या हुआ था वह खाना खा की छतपे गया था मम्मी पापा से बोला था मम्मी में टोलेट करिया हूं तो उस दोरानी उसका पैर पे चल गया था रात को साड़े दस ग्यारे बजे की बात है दो गंटे बोलियम आई ती आवाज आई बचाओ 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 घरवाले चतपर गए थे उनको नजर नहीं आई रात में अब सुवा बोड़ी लिकाडी गई है उसकी तड़ते का नाम विश्णू है सेवसार का कलोनी का रहने वाला है इसका जो मकान है उसके बिलकुल पीछे एक जोवड है तो गरवाले बदा है यह में सब्सक्राइब चर्भे था नहीं चेर और उसकी जोवड से नकाला इसकी डेड़ू देब बचाओ बोड़े पोश्टमाटम के लिए अब कुछ पता जल पाई है कैसे है इसकी मौत वाले लिए तो पोश्टमाटम उने के मारी के लिए होगा प्लिस कारवाई करें अब इसके गोर्वर्वर्टीज पूरी करें, कारवाई करेंगे